नमस्कार दोस्तो मैं हूँ समीर और आप देख रहे हो समीर फर यू यूटूब चैनल दोस्तो आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे चेरे पर पिंपल्स और वाइट हेट्स के बारे में कि किस तरह इनको प्राक्रितिक उपाई से जड़ से मिटाया जा सकता है तो फ्रेंड्स पूरी जानकरी के लिए वीडियो में एंड तक बने रहीएगा दोस्तो अगर स्कीन को ठीक तरह से साफ सवाई ना किया जाए तो वाइट हेट्स की समस्या होती है बजार में इन से निजात पाने के लिए तमाम प्रोडक्स मिलता है लेकिन उनके कई सारे साइड इफेक्ट्स भी होते है ऐसे में घरेलू तरीके से ही इन स्कीन प्रोब्लेम को जर से मिटाया जा सकता है और वो भी बीना साइड इफेक्ट के दोस्तों वाइट हेट्स या सफेत फुंसी मौहसो के साथ ही चेहरे पर आते है इसकीन में पाए जाने वाले बैक्टेरिया मौहसो और वाइट हेट्स की प्रमुक कारण होते है इससे बचने के लिए आपको अपने स्कीन को हमेशा साप सुत्रा रखने की कोशिश करनी चाह है क्योंकि ऐसे लोग ही ज्यादातर वाइट हेट्स या मौहसो की शिकार होते हैं जिसको घर्ली नुस्के की उपाई से जर से मिटाया जा सकता है तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं फेशियल स्टीम वाइट्स या सवेथ फुन्सी से निजात पाने के लिए फेशियल स्टीम एक बहतरीन उपाय है इसके लिए थोरा सा पानी उबलकर एक कटोड़ी में रख ले अब एफेक्टिट एरिया को कटोड़ी के उपर रखे अगर वाइट्स गले या फिर सीर पर ह तो ऐसे में एक तौलिया को भाप से गर्म करें और फुन्सी पर रखें ऐसे में आपको बहुत ज्यादा फाइदा मिलेगा निम्बू का रस तो अचा ज्यादा वाली होने की बजा से भी वाइट हेर्स की समस्या होती है इससे निजात दिलाने में निम्बू काफी असरदा पर लगाए ऐसा करने से कुछी दिनों में आपको फर्क दिखाई दिने लगेगा शेहत शेहत पाउरफूल एंटिवेक्टरियल गुनों से भरपूर होता है इसके लिए शेहत को हलका गर्म कर ले अब उसके बाद इसकीन को ठीक तरह से साब कर ले और गुन गुने शेहत को इसकीन की एफेक्टिट एरिया पर लगाकर 15 मिनिट के लिए छोड़ दे ये तरीका को अपनाने से आपकी चेहरा खिल खिलाने लगेगा नीम की पत्तिया वाइट हेस से निजात दिलाने में नीम की पत्तिया बहुत असरदार होते है इसके लिए नीम की पत्तिया और ताज ताजे फल खाये और खुब पानी पिए दोस्तों यह एक ऐसा उपाय है जिससे आपको वाइडर्स की नौवत ही नहीं आएगी इसके लिए दीन भर खुब पानी पिए और ताजे फलों का सेवन करें क्योंकि खुन साप रहने पर किसी भी तरह की स्कीन समस्या नहीं होती है औ और इसलिए दोस्तों अगर आप किसी भी प्रकार के इसकीन प्रब्लम की समस्या से गुजर रहे हैं तो खुब पानी पिए और ताजे फलों का सेवन करें तो दोस्तों उमीद करता हूं कि वीडियो आपको अच्छा लगा तो फिर इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर क तो मिलता हूं आपसे मेरे अगले वीडियो में जय हिंद जय भारत